Hello everyone, welcome to study CHAKRA. तो लास्ट वीडियो में हम लोग ने देखा कि एक्चुअली में जो अगर बॉडी, एक rigid body pure rotational motion perform करती है तो उसकी क्या पहचान है, राइट। वहाँ हम लोग ने एंगुलर वेलोसिटी की बात की और हमने ये देखा कि अगर कोई body pure rotational motion perform करता है तो उस केस में जितने भी पार्टिकल्स होंगे इस बॉडी के, उनकी, उन, उन सब का एंगुलर वेलोसिटी सेम होगा। एंगुलर वेलोसिटी जिसको हमने ओमेगा से रिप्रेजेंट किया था। So for a pure rotational motion each and every particle of the body they have same angular velocity, right. तो जैसे मान लो हर एक पार्टिकल का एंगुलर वेलोसिटी 5 है। एंगुलर वेलोसिटी को हम लोग रेडियन पर सेकेंड में मेजर करते हैं, उसका यूनिट रेडियन पर सेकेंड है। तो मान लो हर एक पार्टिकल की एंगुलर वेलोसिटी 5 है, तो हम ऐसा नहीं बोलते बार-बार कि इस बॉडी के हर एक पार्टिकल की एंगुलर वेलोसिटी 5 रेडियन पर सेकेंड है। ये बोलने के बजाय हम ये बोल देते हैं कि इस रिजिड बॉडी की एंगुलर वेलोसिटी 5 रेडियन पर सेकेंड है। हर एक पार्टिकल का बोलने के बजाय हम बॉडी बोल सकते हैं, क्योंकि वैसे भी इस बॉडी के हर एक पार्टिकल का एंगुलर वेलोसिटी सेम है। So we say that this whole body is rotating with angular velocity 5 radian per second. अब मैं ये बोल रहा हूँ कि एंगुलर वेलोसिटी जो है वो एक्चुअली आपको ये बताता है कि बॉडी कितना फास्ट रोटेट हो रहा है। अगर मान लो बॉडी आराम से रोटेट हो रहा है तो एंगुलर वेलोसिटी का वैल्यू ऑब्वियसली कम होगा। अगर एंगुलर वेलोसिटी का वैल्यू ज़्यादा है तो इसका मतलब बॉडी फास्ट रोटेट हो रहा है, राइट। तो ये रोटेशन का स्पीड है समझो। तो मैं ये बोल रहा हूँ इस रोटेशन का स्पीड को हम चेंज भी कर सकते हैं। जैसे हमने वेलोसिटी की बात कर दी, अगर मान लो कोई पार्टिकल है, ऑब्जेक्ट छोड़ो, कोई पार्टिकल अगर है सपोज करो, इसकी वेलोसिटी 5 मीटर पर सेकेंड है, तो इससे तो हमको ये पता चलता है ना वेलोसिटी से कि आखिर ये कितना फास्ट जा रहा है। अगर इसकी वेलोसिटी ज़्यादा है तो इसका मतलब ये फास्ट जाने लगेगी और ज़्यादा फास्ट हो जाएगी। अगर मैं वेलोसिटी कम कर दूं तो मतलब ये स्लो हो चुका है। हम वेलोसिटी चेंज कर सकते हैं। जब वेलोसिटी चेंज करते हैं तो हम बोलते हैं कि एक्सेलरेशन हुआ है। एंड व्हाट इज एक्सेलरेशन बताओ? Acceleration is rate of change of velocity, मतलब dv by dt, यही होता है ना। ये इंस्टेंटेनियस है, इंस्टेंटेनियस एंगुलर, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। अगर मुझे एवरेज एक्सेलरेशन चाहिए so change in velocity upon time. तो ये दो फॉर्मूला हमारे पास है। उसी तरीके से, अच्छा इसको ऐसे भी लिखते हैं अगर आपको याद होगा तो, ये चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। Limit delta t tends to zero Delta v by delta t. मतलब आपका टाइम इंटरवल लगभग ना के बराबर या बहुत छोटा होना चाहिए। ये एक पर्टिकुलर टाइम पे या एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पे एक्सेलरेशन निकालना हो तो ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। और ये एवरेज दो पॉइंट के बीच में acceleration, change in velocity upon change in time. उसी तरीके से यहाँ पे भी होगा। यहाँ पे देखो स्पीड या वेलोसिटी, सॉरी वेलोसिटी की जगह पे यहाँ पे क्या है, एंगुलर वेलोसिटी है। तो उसी तरह से एक्सेलरेशन की जगह यहाँ पे क्या होगा, एंगुलर एक्सेलरेशन होगा। आपको एक्सेलरेशन ये बताता है कि एक तो वेलोसिटी चेंज हो रहा है, ये तो क्लियर है, वेलोसिटी चेंज हो रहा है इसलिए हम बोल रहे हैं कि एक्सेलरेशन हो रहा है, because it is change in velocity per unit time, right. Instantaneous में भी हमको यही पता चलता है कि वेलोसिटी चेंज हो रहा है। दूसरी बात ये एक्सेलरेशन आपको ये बताता है कि वेलोसिटी कितना फास्ट चेंज हो रहा है, राइट। तो वेलोसिटी अगर बहुत फास्ट चेंज हो रहा है, जल्दी जल्दी चेंज हो जा रहा है, तो एक्सेलरेशन ज्यादा होगा। वेलोसिटी चेंज तो हो रहा है पर बड़े आराम से चेंज हो रहा है, तो फिर एक्सेलरेशन का वैल्यू कम आएगा। उसी तरह से यहाँ पे अगर सपोज करो एक्सेलरेशन है तो एक्सेलरेशन कब होगा, जब आपका एंगुलर वेलोसिटी चेंज होगा, ठीक है। एंगुलर वेलोसिटी चेंज होगा then we will have angular acceleration, क्योंकि यहाँ पे एंगुलर वेलोसिटी की बात कर रहे हैं, so we will have angular acceleration, और एंगुलर एक्सेलरेशन को हम अल्फा से डिनोट करते हैं। ओके, now सी एंगुलर एक्सेलरेशन में भी दो टाइप हो जाएगा, एक तो एवरेज एंगुलर एक्सेलरेशन होगा, सो एवरेज एंगुलर एक्सेलरेशन दो टाइम के बीच में होगा। Average angular acceleration alpha average लिख देता हूं, दो इंस्टेंट के बीच में होगा कि इस टाइम से लेकर इस टाइम तक क्या एवरेज एंगुलर एक्सेलरेशन रहा। फॉर्मूला क्या बताओ, वहां पे, अ, change in velocity upon time था, यहाँ पे क्या हो जाएगा, change in angular velocity upon time, बस यही फर्क है। Again velocity is a vector quantity, so आपका sorry angular velocity is a vector quantity, तो एंगुलर एक्सेलरेशन भी एक वेक्टर क्वांटिटी होता है। नाउ सी अगर आपको इंस्टेंटेनियस चाहिए, एक ही टाइम पे चाहिए, so we have instantaneous angular acceleration, this is alpha instant. इसमें क्या होगा, टाइम लिमिट बहुत कम कर देंगे हम लोग, delta t tends to zero and delta omega upon delta t. इसको आप d omega by d t लिख सकते हो डेरिवेटिव के फॉर्म में। So your instantaneous angular acceleration becomes d omega by d t. ये चीजें पढ़ चुके हैं हम लोग सर्कुलर मोशन में ऑलरेडी। ओके, डायरेक्शन की बात की थी, अब क्योंकि alpha which is angular acceleration, it is a vector quantity, तो अगर वेक्टर क्वांटिटी है तो इसका डायरेक्शन भी होगा। पार्टिकल ऐसे इस प्लेन में घूम रहा है, तो ऐसा प्लेन बनाया हमने, ठीक है। मान लो ऐसे प्लेन में पार्टिकल घूम रहा है, तो राइट हैंड थंब रूल के हिसाब से ओमेगा का डायरेक्शन ऊपर की ओर आ जाएगा, right, this is the direction of your omega. अब बात अल्फा की करेंगे। देखो अल्फा का या फिर एंगुलर एक्सेलरेशन का जो डायरेक्शन है, we are talking about direction of angular acceleration. तो एंगुलर एक्सेलरेशन का डायरेक्शन या तो ओमेगा के डायरेक्शन में होगा या फिर ओमेगा के ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा, ठीक है। ओमेगा के डायरेक्शन में कब होगा वो देखो। देखो अगर एंगुलर वेलोसिटी ज्यादा हो रहा है या इंक्रीज हो रहा है, जैसे अगर मान लो ये घूम रहा था और घूमने का स्पीड बढ़ जाए और फास्ट हो जाए, तो जब एंगुलर वेलोसिटी का वैल्यू बढ़ जाता है तो ऐसे केस में एंगुलर एक्सेलरेशन और ओमेगा दोनों सेम डायरेक्शन में होते हैं। या फिर आप ऐसा भी बोल सकते हो कि इसी डायरेक्शन में अल्फा भी होगा। एंगुलर एक्सेलरेशन और एंगुलर वेलोसिटी अगर दोनों का डायरेक्शन सेम है तो ऐसे केस में आप बोल सकते हो कि आपका जो एंगुलर वेलोसिटी है वो बढ़ गया है, राइट। अगर ऑपोजिट डायरेक्शन में, जैसे ओमेगा ऊपर है लेकिन अल्फा नीचे है, ठीक है, अल्फा डैश मान लो, अल्फा का डायरेक्शन नीचे की ओर है, ये कब होगा? जब एंगुलर वेलोसिटी का वैल्यू कम होता है। इसका मतलब ये जो स्पीड है आपका रोटेशन का वो स्लो होने लगे, पहले 5 था अब 3 हो जाए तो कम हुआ ना। तो जब रोटेशन का स्पीड कम होता है ऐसे केस में आपका अल्फा और ओमेगा दोनों का डायरेक्शन ऑपोजिट होता है, ठीक है। लेकिन अगर मान लो रोटेशन का स्पीड बढ़ता है तो जिस डायरेक्शन में ओमेगा है उसी डायरेक्शन में आपका एंगुलर एक्सेलरेशन भी होगा। ओके, क्लियर है। इसका एक एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे बॉडी की बात कर रहा हूं मैं। नाउ सी, जैसे हम ये बोलते हैं कि इस बॉडी का एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है, वैसे हम बोलेंगे कि इस बॉडी का एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा है, क्योंकि हर एक पार्टिकल का एंगुलर वेलोसिटी सेम होता है, उसी तरह से एंगुलर एक्सेलरेशन भी सेम होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि एक पार्टिकल के लिए एंगुलर एक्सेलरेशन कुछ और है, उसका उसने थोड़ा कम स्पीड चेंज किया और दूसरे पार्टिकल का स्पीड ज़्यादा चेंज कर दिया, ये पॉसिबल नहीं है। अगर, अगर मान लो रोटेशन का स्पीड बढ़ रहा है तो सबका एक साथ और एक जैसा बढ़ेगा। सो अल्फा भी सबका सेम होता है, राइट। तो इसका एग्जाम्पल हम देख सकते हैं इस चीज़ को। जैसे अगर आप मान लो, अ, फैन स्विच ऑन कर देते हो, तो जैसे आपने स्विच ऑन किया फैन, तो फैन ऐसे घूमने लगता है, ठीक है, इस तरीके से, तो सारे पार्टिकल्स ऐसे रोटेट करने लग जाते हैं। अब ऐसे केस में क्या होता है, एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा का वैल्यू बढ़ने लग जाता है क्योंकि फैन स्पीड पकड़ लेता है, तो जो बॉडी का एंगुलर वेलोसिटी है वो बढ़ने लग जाता है। ऐसे केस में एंगुलर एक्सेलरेशन और एंगुलर वेलोसिटी दोनों का डायरेक्शन ऊपर होगा। समझ में आ रहा है क्यों? क्योंकि एंगुलर वेलोसिटी का जो वैल्यू है वो बढ़ रहा है। अब उसके बाद क्या करो, फैन जैसे उसने स्पीड पकड़ के हो गया, कुछ टाइम के बाद वो सेम स्पीड से घूमने लगेगा। फिर आप एक काम करो, फैन जाके ऑफ कर दो। तो जैसे आपने फैन ऑफ कर दिया तब क्या होगा? देखो फैन ऑफ करने के बाद ऐसा नहीं कि पार्टिकल ऐसे घूम रहा था अब उल्टा घूमने लगेगा, ऐसा कभी नहीं होता है। पार्टिकल उसी सेंस में घूमता रहेगा, लेकिन अब उसका स्पीड है रोटेशन का वो कम होने लगेगा, मतलब अब एंगुलर वेलोसिटी डिक्रीज होने लगा। तो जब एंगुलर वेलोसिटी डिक्रीज होने लगे तो ऐसे केस में अल्फा अब नीचे आ जाएगा। हालाँकि ओमेगा का डायरेक्शन अभी भी ऊपर ही है, क्योंकि पार्टिकल घूम तो इसी सेंस में रहा है। और हम डायरेक्शन कैसे देते हैं एंगुलर वेलोसिटी का? राइट हैंड थंब रूल, ऊपर की ओर। तो ओमेगा का डायरेक्शन तो अभी भी ऊपर ही है, लेकिन क्योंकि ओमेगा कम हो रहा है, एंगुलर वेलोसिटी का वैल्यू कम हो रहा है, तो ऐसे केस में ओमेगा के ऑपोजिट डायरेक्शन में एक्सेलरेशन हो जाता है, दैट इज एंगुलर एक्सेलरेशन। तो जब आपने फैन बंद कर दिया, जब वो स्लो होने लगता है तो एंगुलर वेलोसिटी ऊपर ही रहता है, लेकिन एंगुलर एक्सेलरेशन नीचे हो जाता है ऑपोजिट डायरेक्शन में। और स्टार्टिंग में जब वो बढ़ रहा था उसका स्पीड, तो एंगुलर वेलोसिटी और एंगुलर एक्सेलरेशन दोनों सेम डायरेक्शन में, ठीक है। दोनों ही सूरतों में अल्फा भी या एंगुलर एक्सेलरेशन भी जिस प्लेन में सर्कुलर मोशन हो रहा है उस प्लेन के परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। तो ये समझ, आप ऐसा समझ लो एक्सिस के अलोंग होता है, राइट। तो एक्सिस के अलोंग ओमेगा का डायरेक्शन भी होता है और अल्फा का डायरेक्शन भी होता है, that is direction of angular acceleration. तो यहाँ पे आप अगर एंगुलर एक्सेलरेशन की बात समझ चुके हो तो अब हम थोड़ा आगे बढ़ सकते हैं। अब थोड़ा सा कंपैरिजन आप कर सकते हो ट्रांसलेशन मोशन में और रोटेशनल मोशन में, ताकि चीजें आपको और क्लियर हो जाए। कंपैरिजन सिंपल सा होगा, अगर मैं ट्रांसलेशनल मोशन की बात करूं, if it is pure translational, ठीक है, प्योर ट्रांसलेशन को मैं सिर्फ ट्रांसलेशन लिख रहा हूं यहाँ पे, और यहाँ पे मैं रोटेशनल लिख रहा हूं, and there is pure rotational motion. तो ट्रांसलेशन मोशन में मैंने क्या बताया था कि हर एक पार्टिकल की वेलोसिटी सेम होगी, ठीक है। तो यहाँ पे सबकी वेलोसिटी क्या होती है, सेम होती है, so all have same velocity. Rotation motion में क्या होता है बताओ? रोटेशन मोशन में किसी एक्सिस के अलोंग अगर पार्टिकल रोटेशनल मोशन परफॉर्म कर रहा है, प्योर रोटेशनल मोशन, तो ऐसे केस में हम लोग बोल सकते हैं कि इसका हर एक पार्टिकल का एंगुलर वेलोसिटी सेम होता है।
देखो वेलोसिटी अलग-अलग होता है, मैंने बताया था हर एक पार्टिकल का स्पीड सेम नहीं होता, लेकिन एंगुलर वेलोसिटी हर एक पार्टिकल का सेम होगा, राइट। उसी तरह से जब वेलोसिटी चेंज हुआ, velocity is v, angular velocity is omega. उसी तरह से जब वेलोसिटी चेंज होता है, मान लो धक्का मार दिया वेलोसिटी बढ़ गया, तो इसमें प्रोड्यूस होता है एक्सेलरेशन, ठीक है। Rotational Motion में जब आपने उसको जोर से घुमाया तो एंगुलर वेलोसिटी चेंज होगा, बढ़ जाएगा, तो इस केस में जो होता है वो होता है angular acceleration, okay, which is denoted by alpha. तो यहाँ पे देखो वेलोसिटी की जगह पे एंगुलर वेलोसिटी आ गया, एक्सेलरेशन की जगह पे एंगुलर एक्सेलरेशन आ गया। उसी तरह से बॉडी का डिस्प्लेसमेंट होगा, आगे जाएगा तो, तो जब बॉडी का डिस्प्लेसमेंट होगा तो यहाँ पे हम लिखते हैं बॉडी डिस्प्लेस हो गया, और डिस्प्लेसमेंट को हम एस रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट को क्या रिप्रेजेंट करते हैं बताओ? यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा ना बॉडी का पूरा, ये आगे पीछे नहीं जा रहा है, बल्कि बॉडी घूम रहा है। और घूमने के केस में हर एक पार्टिकल क्या कर रहा है, सर्कल में घूम रहा है। तो सर्कल में जब पार्टिकल घूमता है तो क्या होता है, इस पॉइंट से मान लो इस पॉइंट पे आ गया, तो वो एंगल कवर करता है, and this angle is nothing but angular displacement, ठीक है। तो ट्रांसलेशन मोशन में बॉडी का डिस्प्लेसमेंट होता है, लेकिन Rotational Motion में बॉडी का क्या होता है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा, ठीक है। ओके, और कुछ? राइट, इतनी चीजें हैं यहाँ पे। तो अब हम क्या करेंगे, हमारे पास कुछ इक्वेशंस अवेलेबल है ट्रांसलेशन मोशन के लिए। ट्रांसलेशन मोशन के लिए हमने ऑलरेडी जो इक्वेशंस हमने लीनियर मोशन में पढ़ा था वो इक्वेशंस हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो अब हम लोग Kinematical Equations लिखने जा रहे हैं ट्रांसलेशन मोशन और Rotational Motion दोनों के लिए। तो आप लोगों को पता है कि ट्रांसलेशन मोशन में तीन सबसे फेमस Kinematical इक्वेशन क्या है, क्या है बताओ जल्दी। V is equal to U plus A T. What is V? Final velocity, U initial velocity, A acceleration and T time. लेकिन जब हम रोटेशन मोशन की बात करते हैं तो वेलोसिटी बन जाता है एंगुलर वेलोसिटी, एक्सेलरेशन बन जाता है एंगुलर एक्सेलरेशन। तो हम यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं that omega is equal to omega naught plus alpha t. ये सर्कुलर मोशन में भी कराया था Kinematical equation, same Kinematical Equations यहाँ भी आएँगे। Omega is your final angular velocity, जैसे यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी था वैसे यहाँ पे omega final angular velocity.
This is your initial angular velocity omega naught, alpha is your angular acceleration and t time, ठीक है। दूसरे सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि आप इन इक्वेशंस को तभी यूज कर सकते हो, जैसे कि ट्रांसलेशन मोशन है, ट्रांसलेशन मोशन में आप इन इक्वेशंस को तभी यूज कर पाओगे जब आपका एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा। सो इस केस में आपको याद रखना है that your acceleration जो होगा it must be constant, acceleration constant होना चाहिए आपका। उसी तरीके से यहाँ पे आपका क्या होना चाहिए, ये इक्वेशंस तभी आप यूज कर पाओगे जब आपका एंगुलर एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा। सॉरी, ठीक है। अगला इक्वेशन क्या है बताओ, S is equal to U T plus half A T square. Rotation के केस में इक्वेशन क्या आएगा बताओ, एस इज डिस्प्लेसमेंट, तो यहाँ पे angular displacement, angular displacement theta is equal to initial velocity omega naught है, omega t plus half a की जगह पे अल्फा टी स्क्वायर। तो ये रोटेशन मोशन का आ गया। थर्ड इक्वेशन हमको पता है क्या है, v square is equal to U square plus two A S. तो वैसे रोटेशन मोशन के केस में क्या आएगा, final velocity omega square is equal to omega naught square plus two alpha, displacement is your angular displacement theta, उसके जगह पे थीटा आ जाएगा। दो इक्वेशंस आपको मैंने और बोला था कि आप यूज कर सकते हो, वो ये है कि आपका जो डिस्प्लेसमेंट एस होता है that can be written as v plus u upon two into T. तो वैसे आप यहाँ पे भी लिख सकते हो angular displacement theta is equal to omega plus omega naught divided by two into T. और एक एडिशनल इक्वेशन था S N is equal to U plus A by two two N minus one. वैसे आप यहाँ पे भी लिख सकते हो S N is your displacement in nth second, ठीक है, ये याद रखना। एस एन क्या है, डिस्प्लेसमेंट इन nth second. वैसे यहाँ पे भी क्या होगा, angular displacement in nth second. तो angular displacement in nth second will be theta n, that is u plus a by two two n minus one. तो यहाँ पे क्या आएगा बताओ, u means initial angular velocity plus alpha by two two n minus one. तो ये भी क्या होगा बताओ, it will be theta n क्या है यहाँ पे, angular displacement in nth second. Displacement in nth second का मतलब क्या? जैसे किसी ने पूछ दिया कि 5 सेकेंड से 6 सेकेंड के बीच में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, so displacement in six second, समझ में आया? अगर किसी ने पूछा कि भाई 7 सेकेंड से 8 सेकेंड के बीच में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, तो मतलब वो पूछ रहा है कि एट्थ सेकेंड में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ। तो जब वो पूछ रहा है 7 सेकेंड से 8 सेकेंड के बीच में क्या डिस्प्लेसमेंट है, so displacement in eighth second, तब आपको यहाँ पे n का वैल्यू 8 यूज करना है। n का वैल्यू 8 मतलब डिस्प्लेसमेंट इन nth second. उसी तरह से यहाँ पे भी जो है वो angular displacement in nth second हो जाएगा। जैसे किसी ने पूछा कि, अ, डिस-, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट 3 और 4 सेकेंड के बीच में कितना हुआ है, तो मतलब वो पूछ रहा है displacement in fourth second, so n का वैल्यू यहाँ पे 4 हो जाएगा और जो वैल्यू आएगा आपका वो displacement in 3 to 4 second के बीच का वैल्यू दे देगा। So this is your displacement in nth second, meaning of it. Okay, तो ये कुछ Kinematical Equations हैं। ये ऑलरेडी हम लोग एक सिंगल पार्टिकल के लिए जो पढ़ रहे थे वो सेम इक्वेशन हम ट्रांसलेशन मोशन के लिए यूज कर सकते हैं, क्योंकि उसमें भी हर एक पार्टिकल जो है वो एक तरीके से ट्रांसलेशन मोशन में एक ही वेलोसिटी से आगे जाता है, राइट। और हमने जो सर्कुलर मोशन के लिए इक्वेशंस यूज किया था Kinematical Equations, वो हम रोटेशनल के लिए यूज कर सकते हैं। So this is kinematical equations for translational motion and these are the equations और kinematical equations for rotational motion. Normally ये तीन इक्वेशंस बताया जाता है, पर then इन्हीं से हम ये दो और एडिशनल इक्वेशंस भी बना सकते हैं। ओके, ठीक है, चलो इस वीडियो में इतना ही। अ, आगे कहानी बढ़ाएँगे अगले वीडियो से। चलो बाय, थैंक यू।